चीनिया से हिमंद कुमार की रिपोर्ट धूमधाम से मनाये गया चीनिया में हनुमान मंदिर का छट्वाई स्थापना दिवस बड़ी संख्या में श्रधालू हुए शामिल चीनिय प्रंखन मुख्याले स्थित हनुमान मंदिर का छटवा इस्थापना दिवस मंगलवार को बड़े ही धुमधाम एम हर्शोलास के साथ पनाये गया जहां बड़ी संख्या में श्रधालों ने भाग लिया मंदिर परिसर मंगलवार की सुभा में ही ससधच का पूरी तरीके से तयार कर लिये गये थे ततपश्चात पंडित राकेश कुमार पाठक ने मंतरों चार से विदिवत भगवान हनुमान जी की पूजा कराई इसके बाद श्रधा पूर्वक हनुमान जी को वस्तरधारं कराए गये जहां पूजा संपन के बाद महा आरती का भव्वे आईजन हुआ तथा महा परसाद का भी वित्रंग किया गया मंदिर कमेटी की अध्यक्षे सुरेंदर प्रसाद ने बताया कि छे वर्ष पूर्व इस्थानी लोगों के प्रयास से दुर्गा मंडप के बगल में हनुमान मंदिर की स्थापना की गई थी जिसका आज चट्वा साल पूरा हुजाने पर बड़े ही धुमधाम और हर्ष उल्लास के साथ मंदिर कमेटी के सभी अधिकारी पदादिकारी के प्रयास से बड़े आज हनुमान मंदिर का चट्वा इस्थापना दिवस मनाए गया मैं एक दिवसी स्थापना दिवस आये जन में भाग लेने के लिए बड़ी संख्या में महिला पूरुषवा बच्चे मंदिर परीसर पहुंचे बगंटो पूजा अर्जना में लीन रहे इसके बाद शेतर से जुड़े हजारों लोगों ने महप्रसाद ग्रहन किया इस मौके बर अशो प्रसाद, सुरेंद्र प्रसाद, पपू प्रसाद, राकेश कुमार पाठक, प्रिंस कुमार, विकास केसरी, बैचनाथ साहा, विच्छल साहा सहित बड़ी संख्या में लोग मजूद थे, धन्यवाद. केवी स्कुल के पास रहला रोड गरवा, विशेश जांकारी के लिए दिये गए नंबर पर संपर्क करें.